जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आपके अपने परिवार Accountingguru में। तो बेटा जी क्या हालचाल है आप लोगों के? आशा करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो देखो, आज की क्लास में हम बात करेंगे अपने डिटर्मिनेशन ऑफ स्टॉक लेवल की बात करेंगे। और जब भी, भी आप डिटर्मिनेशन ऑफ स्टॉक लेवल की बात करते हो तो आपके सामने देखा जाए तो आपका चार तरीके का स्टॉक लेवल आपके सामने आएगा। वैसे चार क्या, पांच तरीके का स्टॉक लेवल आपके सामने आएगा, जिसमें जो सबसे पहला स्टॉक लेवल है वो है आपका मिनिमम स्टॉक लेवल, फिर मैक्सिमम स्टॉक लेवल, फिर री ऑर्डर लेवल, फिर आपका एवरेज स्टॉक लेवल, और एवरेज स्टॉक के बाद आपका डेंजर लेवल या जिसे आप कहोगे डेंजर स्टॉक लेवल। तो देखो ये होता क्या है, पहले इसके बारे में हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं और फिर उसके बाद हम आपको इनके बारे में, इनसे रिलेटेड इनको हमें कैसे कैलकुलेट करना है या इनका हमारा फॉर्मूला क्या है, इसके बारे में हम फिर क्या करेंगे, बात करेंगे। देखो, जब भी आप एज अ कॉस्ट अकाउंटेंट जब भी, भी आप बात करते हो तो आप एज अ कॉस्ट अकाउंटेंट की नहीं, एज अ कॉस्ट मैनेजर की तरह सोचो और समझो। जैसे जब हम आपके घर की बात करें तो आ, देखो, आ, जैसे जब आप सब्जियों की बात करते हो, मान लीजिए हरी सब्जी की अगर हम बात कर रहे हैं, थोड़ा सा अभी आप रिलेशन आपको समझ में आएगा कि ये minimum stock level, maximum stock level या डेंजर या री ऑर्डर लेवल एक्चुअल में है क्या। तो इसके लिए चलो एक एग्जांपल लेते हैं जो मैंने अभी आपको बताया कि जैसे सपोज़ करिए अगर हम आपके घर की सब्जी की बात करें, हरी सब्जी की बात करें, जैसे मान लीजिए आपके घर में दो लोग हैं, तो दो लोगों के लिए अगर आपको पालक लानी है तो आप क्या करोगे? दो किलो लेकर चले आओगे, चार किलो लेकर चले आओगे? अरे लाने को तो आप ला सकते हो, आपके सब पास बहुत सारा पैसा है, लेकिन अगर आप लेकर आते हो ना तो वहाँ पे जो चांसेस है, इसका चांसेस ख़राब होने का चांसेस है वो बढ़ जाएगा। तो आप जो मटेरियल यूज़ कर रहे हो, चाहे वो रॉ यूज़ करो, चाहे आप डब्ल्यू आई पी यूज़ करो, चाहे आप फिनिश यूज़ करो, उसके ड्यूरेबिलिटी के आधार पे आपको ये देख लेना है कि आपको उसका लेबल कैसे मेंटेन करना है। और इस लेबल में आपको पांच लेबल जानने हैं, जिनमें सबसे पहले मैंने क्या कहा, मिनिमम लेबल। तो मिनिमम का मतलब क्या होता है कि भाई मिनिमम लेबल वो लेबल होता है जो कि आपके मैक्सिमम लेवल के बाद आता है। या आपसे मैं ये कहूँ कि देखो, मैं आपके सामने एक डायग्राम यहाँ पे, जैसे मान लीजिए एक लाइन मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, ड्रॉ कर रहा हूँ, तो ये जो आपका लेवल है ये आपका क्या हो जाएगा, मैक्सिमम लेवल हो जाएगा। ये आपका क्या हो जाएगा, मैक्सिमम लेवल हो जाएगा।
इसके बीच मान लीजिए यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, मिनिमम लेवल बना लेते हैं, और अगर मिनिमम लेवल के नीचे अगर कोई भी लेवल आ जाता है तो फिर वो आपका क्या हो जाता है, डेंजर लेवल आ जाता है। मतलब अगर जैसे अगर हम इसके बीच में रख लेंगे तो ये आपका क्या बन जाएगा, एवरेज लेवल बन जाएगा। तो आप ये देखो कि आपको जो रॉ मटेरियल आप लेकर आ रहे हो या जो डब्ल्यू आई पी लेके आ रहे हो या जो आप फिनिश गुड्स लेकर आ रहे हो, आपको सबसे पहले ये मेंटेन करना पड़ेगा कि आप उसको किस लेवल में लेकर जाना चाहते हो। मैक्सिमम में ले जाना चाहते हो, एवरेज में ले जाना चाहते हो या मिनिमम में ले जाना चाहते हो या फिर आप डेंजर में ले जाना चाहते हो। देखो डेंजर में तो कोई नहीं ले जाना चाहेगा, क्योंकि अगर आप डेंजर में लेके जाना लेके आप चले गए तो यकीन मानो कुछ ही दिनों में हो सकता है आपका प्रोडक्शन बंद हो जाए। क्योंकि डेंजर का मतलब ये होता है कि अब आपके पास स्टॉक नहीं आने वाला है या अब आपके पास स्टॉक नहीं है चीज़ों को बनाने के लिए। मिनिमम का मतलब होता है कि भाई साहब थोड़ा सा आप ये देखो कि काम चलने लगेगा, लेकिन हाँ आपको फिर से रीऑर्डर करना पड़ेगा। आपको फिर से क्या करना पड़ेगा, रीऑर्डर करना पड़ेगा। रीऑर्डर इसलिए करना पड़ेगा क्यों, क्योंकि मिनिमम के बाद ही आपका डेंजर आ जाता है। जैसे जब आप गाड़ी चलाते हो तो गाड़ी में एक आता है ना रिजर्व, जब गाड़ी रिजर्व लग जाती है तो जो आपका रिजर्व लेवल होता है ना, जो आपका गाड़ी रिजर्व लगती है वो आपका क्या रहता है, मिनिमम लेवल रहता है। लेकिन रिजर्व लगने के आप 10 किलोमीटर, 20 किलोमीटर, मैं कहता हूँ 30 किलोमीटर के बाद आपको तेल डलवाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हो सकता है भाई अगर आगे पेट्रोल पंप ना मिले तो फिर तो गाड़ी खड़ी हो जाएगी ना। तो आपको ये भी याद रखना है, ठीक है। अब इतना थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। अब हम इसके कैलकुलेशन की बात करते हैं। देखिए जब भी, भी आपको एवरेज लेवल कैलकुलेट करना है या मिनिमम लेवल कैलकुलेट करना है या मैक्सिमम लेवल कैलकुलेट करना है, तो उन सबसे पहले सबसे पहले आपको क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा री ऑर्डर लेवल कैलकुलेट करना पड़ेगा। क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा? री ऑर्डर लेवल कैलकुलेट करना पड़ेगा। सर ये री ऑर्डर लेवल हमें क्यों कैलकुलेट करना पड़ेगा? देखो री ऑर्डर लेवल इसलिए आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा क्योंकि री ऑर्डर लेवल का काम मैक्सिमम और मिनिमम के बीच में एक ब्रिज की तरह है। मैक्सिमम और मिनिमम के बीच में क्या है आपका, एक ब्रिज की तरह है। यानी आप चाहते हो अगर मैक्सिमम लेवल स्टॉक ज्ञात, मैक्सिमम लेवल ज्ञात करना या मिनिमम लेवल ज्ञात करना, तो सबसे पहले आपको क्या ज्ञात करना पड़ेगा बेटा, री ऑर्डर लेवल ज्ञात करना पड़ेगा। और री ऑर्डर लेवल का बहुत सिंपल सा फॉर्मूला होता है, और वो फॉर्मूला क्या होता है आपका, ज़रा देखेंगे। वो फॉर्मूला होता है आपका मैक्सिमम कंजम्पशन, लिखिए मेरे साथ, मैक्सिमम कंजम्पशन into maximum maximum reorder period, reorder period. अभी मैं इसके अभी आपको सब बताऊंगा, आप परेशान ना होइए कि सर ये मैक्सिमम कंजम्पशन क्या होता है या मैक्सिमम रीऑर्डर पीरियड क्या होता है। बस आपको क्या खाली क्या करना है, लिख लेना है, ठीक है। तो maximum consumption into maximum reorder period, ये फॉर्मूला है किसका, रीऑर्डर लेवल का। ये फॉर्मूला है किसका, रीऑर्डर लेवल का। इतना समझ में आया? अब जैसा मैंने आपसे कहा कि भाई आपको क्या करना है कि मैक्सिमम लेवल अगर ज्ञात करना है तो उसके लिए रीऑर्डर लेवल आपको ज्ञात करना पड़ेगा। अगर आपको मिनिमम लेवल ज्ञात करना है तो आपको उसके, उसके लिए भी रीऑर्डर लेवल ज्ञात करना पड़ेगा। यानी चलो हम सबसे पहले आपको मैक्सिमम, मैक्सिमम लेवल का फॉर्मूला बताते हैं, ठीक है। लिखिए ज़रा मेरे साथ, अभी मैं आपको क्वेश्चन भी कराऊंगा, ठीक है। मैक्सिमम स्टॉक लेवल, तो देखो मैक्सिमम स्टॉक लेवल का फॉर्मूला क्या है। मैक्सिमम स्टॉक लेवल का फॉर्मूला होता है आपका, देखेंगे ज़रा, reorder level, reorder level plus reorder quantity, reorder level plus reorder quantity minus, minus minimum consumption, minimum consumption into minimum reorder period, reorder period, ठीक है। बोलते रहिए मेरे साथ, मेरे साथ बोलते रहिए भैया। तो मैक्सिमम स्टॉक लेवल का फॉर्मूला क्या है? मैक्सिमम स्टॉक लेवल का फॉर्मूला है आपका reorder level plus reorder quantity. Sir ये रीऑर्डर क्वांटिटी क्या होता है? देखो रीऑर्डर क्वांटिटी ना आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा, तो इसके लिए आपको परेशान होने की आवश्यकता ही नहीं है। बस आपको क्या करना है, रीऑर्डर लेवल निकालना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, रीऑर्डर लेवल निकालना पड़ेगा और रीऑर्डर क्वांटिटी आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा, तो परेशान होने की आपको ज़रूरत है ही नहीं, ठीक है। फिर आप, आपका कहता है minus minimum consumption into minimum reorder period, ठीक है। सर ये मिनिमम कंजम्पशन क्या होता है, मिनिमम रीऑर्डर पीरियड क्या होता है? बेटा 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 मैं आपको क्वेश्चन के साथ समझाऊंगा, अभी नहीं, ठीक है। दो मिनट बस मेरे को समय दो, उसके बाद ही मैं आपको, देखो इनके बाद ही मैं आपको क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ। एक फॉर्मूला और मेरे को लिखा लेने दो बस, और वो है आपका क्या, मिनिमम स्टॉक लेवल, ठीक है। क्या है आपका मिनिमम स्टॉक लेवल, ठीक है। आओ अब मिनिमम स्टॉक लेवल का फॉर्मूला देखो, मिनिमम स्टॉक लेवल का फॉर्मूला देखो, ठीक है। तो मिनिमम स्टॉक लेवल का हमारा फॉर्मूला होता है, लिखेंगे मेरे साथ, reorder level, re, order level minus normal consumption bracket में normal consumption into normal reorder period, normal reorder period, reorder period. ठीक है भैया, normal consumption into normal reorder period. बातें समझ में आ गई? इतना इतनी बातें समझ में आ गई तो एक बार ज़रा फॉर्मूला देख लीजिए मेरे साथ। पहला क्या है आपका? Maximum stock level. Maximum stock level के बाद फिर क्या है? रीऑर्डर लेवल, और रीऑर्डर लेवल के बाद आपका क्या है? मिनिमम स्टॉक लेवल। तो रीऑर्डर लेवल का फॉर्मूला क्या होता है? Maximum consumption into maximum reorder period. ठीक है, फिर उसके बाद मैक्सिमम लेवल का फॉर्मूला क्या है? मैक्सिमम स्टॉक लेवल का फॉर्मूला क्या है? Reorder level plus reorder quantity minus minimum consumption minus minimum reorder period. ठीक है, आइए फटाफट एक क्वेश्चन करते हैं, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, आप एक काम करेंगे, आ, ये फॉर्मूला लिखने के बाद कम से कम आप आधा पेज छोड़ दीजिएगा और उसके बाद फिर आप क्वेश्चन लिखिएगा। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला आपसे क्वेश्चन कहता है कि calculate the maximum stock level. आपको क्या निकालना है? मैक्सिमम स्टॉक लेवल निकालना है। ठीक है, मैक्सिमम के बाद आपको क्या निकालना है? मिनिमम स्टॉक लेवल निकालना है। ठीक है, और फिर उसके बाद आपको क्या निकालना है? रीऑर्डर लेवल भी निकालना है। ठीक है, आपको क्या निकालना है? रीऑर्डर लेवल भी निकालना है। अब क्वेश्चन क्या कहता है आपका? देखिए क्वेश्चन कहता है कि मैक्सिमम कंजम्पशन हमारा क्या आपका मैक्सिमम कंजम्पशन ये है आपका सत्तर यूनिट पर डे, सत्तर यूनिट पर डे। ठीक है भैया, सत्तर यूनिट पर डे। फिर उसके बाद आपका क्या है? नॉर्मल कंजम्पशन है। क्या है आपका? नॉर्मल कंजम्पशन है। और नॉर्मल कंजम्पशन आपका कितना दिया गया है? लिखिए मेरे साथ, चालीस यूनिट पर डे। ठीक है, फटाफट लिखिए, फिर हम इसको सॉल्व करते हैं, बहुत जल्दी से लिखेंगे। फिर उसके बाद अपना अगला क्या है आपका? मिनिमम कंजम्पशन भी आपको दिया गया है, और मिनिमम कंजम्पशन है आपका तीस यूनिट पर डे, तीस यूनिट पर डे।
और फिर उसके बाद अगला है आपका रीऑर्डर क्वांटिटी। देखो मैंने कहा था ना कि क्वेश्चन में आपको दिया रहेगा, तो रीऑर्डर क्वांटिटी आपको दे दिया है, कितना है आपका 500 यूनिट, कितना दिया गया आपको 500 यूनिट। और फिर आपका रीऑर्डर पीरियड भी आपको दिया है, क्या दिया है आपका रीऑर्डर पीरियड दिया है। रीऑर्डर पीरियड आपका कितना दिया है आपका 10 से 15 दिन दिया है, ठीक है। क्या दिया है, 10 से 15 दिन दिया गया है। और आपका नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड आपको दिया है, नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड आपको दिया है, नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड आपको दिया है 12 दिन दिया है। कितना दिया आपका 12 दिन। क्वेश्चन समझ में आ गया। तो देखो क्वेश्चन आपसे कहता है कि आपको मैक्सिमम स्टॉक लेवल निकालना है, आपको मिनिमम स्टॉक लेवल निकालना है, आपको रीऑर्डर स्टॉक लेवल निकालना है, ठीक है। क्वेश्चन क्या कहता है कि मैक्सिमम कंजम्पशन आपका कितना है, 70 यूनिट पर डे है। नॉर्मल कंजम्पशन क्या है, 40 यूनिट पर डे है। मिनिमम कंजम्पशन आपका क्या है, 30 यूनिट पर डे है। रीऑर्डर क्वांटिटी आपका कितना है, 500 यूनिट पर डे है। रीऑर्डर पीरियड कितना है आपका, 10 से 15 है। और नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड कितना है आपका, 12 है। समझ में आ गया। देखो एक चीज़ जानो, इस चैप्टर में जितने भी आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे सब क्वेश्चन की एक खासियत है, सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे, लेकिन उनकी एक शर्त है, और शर्त ये है कि आपको उनका फॉर्मूला याद होना चाहिए। यानी अगर फॉर्मूला याद है तो क्वेश्चन सॉल्व है, अगर फॉर्मूला नहीं याद है तो फिर बेटा क्वेश्चन आपका सॉल्व नहीं हो पाएगा। अब मैंने आपसे क्या कहा था कि भैया आपको मैक्सिमम और मिनिमम स्टॉक लेवल निकालने से पहले क्या निकालना पड़ेगा, सबसे पहले रीऑर्डर लेवल निकालना पड़ेगा। क्या निकालना पड़ेगा, रीऑर्डर लेवल निकालना पड़ेगा। और रीऑर्डर लेवल का फॉर्मूला क्या है, जल्दी से याद करो, क्या था formula, maximum consumption into maximum reorder period, reorder period. अब ध्यान दीजिए यहाँ पे, अगर आपको यहाँ पे रीऑर्डर पीरियड तो दिया है ना, दिया है कि नहीं दिया सर, दिया है। कहता है 10 से 15, तो ये 10 क्या है, मिनिमम है, और ये 15 क्या है आपका, मैक्सिमम है। इतनी बातें समझ में आ गई, ठीक है, इतनी बातें समझ में आ गई। और मुझे यहाँ पे क्या चाहिए, मैक्सिमम रीऑर्डर पीरियड चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले आप ये बताओ कि मैक्सिमम कंजम्पशन क्या है। ये देखिए मैक्सिमम कंजम्पशन आपका कितना दिया गया, 70 यूनिट, यानी 70 इंटू क्या लिखेंगे, 10 लिखेंगे कि 15 लिखेंगे सर, 15 लिखेंगे। तो 70 गुणे बेटा 15 कितना आ जाएगा, जरा गुणा करिए, 0 यहाँ पे लिख दिया हमने, और सात पचे पैंतीस, हाथ गया 3, और फिर सात, सात करेंगे, 7 और 3 कितना हो जाएगा आपका 11, यानी 1150 यूनिट आपका क्या निकल के आ गया, रीऑर्डर लेवल निकल के आ गया। आप चाहें तो कैलकुलेट करके कैल बता दीजिए मुझे कितना आएगा, 10 ही आएगा, सॉरी यहाँ पे मैंने 1050 लिखा, एक बार मैं गुणा करके देख लेता हूँ।
हाँ एक हज़ार पचास आएगा बेटा, मैंने ग्यारह हज़ार पचास लिख दिया था, एक हज़ार पचास। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो ये है आपका री ऑर्डर लेबल। बताओ इजी है कि नहीं है? इजी है कि नहीं है? सर है इजी। अगर इजी है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। चलो समझ में आ गया हो तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो री ऑर्डर लेवल हमारा हो गया। अब फिर उसके बाद हमारी हमारी बात क्या है मैक्सिमम की। आपका मन करे तो मिनिमम लगा लो, आपका मन करे तो मैक्सिमम लगा लो। चलो हम पहले मैक्सिमम लगाते हैं। मैक्सिमम स्टॉक लेवल फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला कहता था री ऑर्डर लेबल, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, ठीक है। Reorder level plus reorder quantity, है ना, फिर माइनस, और माइनस क्या, minimum consumption into minimum reorder period, ठीक है, री ऑर्डर पीरियड, है ना। देखो मैंने शॉर्ट में लिख दिया री ऑर्डर पीरियड। चलो अब जल्दी से मुझे री ऑर्डर लेवल बताओ आप लोग, अभी अभी जो निकाले हो कितना है, एक हज़ार पचास प्लस री ऑर्डर क्वांटिटी, प्रश्न में कहाँ है, ये देखिए री ऑर्डर क्वांटिटी कितना दिया गया है, पाँच सौ, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा पाँच सौ, और फिर माइनस, चलो मैक्सिमम कंजम्पशन बताओ, मैक्सिमम या मिनिमम? सर मिनिमम कंजम्पशन, तो मिनिमम कंजम्पशन कितना, ये रहा तीस यूनिट पर डे, यानी तीस और गुड़े, फिर कहता है मिनिमम रीऑर्डर पीरियड, तो मिनिमम रीऑर्डर पीरियड कितना, दस या पंद्रह? सर दस, ठीक है। चलो अब यहाँ पे जल्दी से बताओ कितना आ गया, यहाँ पे तीन सौ आ गया माइनस, और यहाँ पे करेंगे तो एक हज़ार पचास प्लस पाँच सौ, यानी यहाँ पे आ जाएगा एक हज़ार पाँच सौ पचास माइनस तीन सौ, तो आपका आंसर क्या आ गया, एक हज़ार दो सौ पचास यूनिट। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? एक हज़ार दो सौ पचास यूनिट समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक, क्लियर हो गया। बस फॉर्मूला ही है यार, और कुछ नहीं है, ठीक है ना। अब उसके बाद बारी किसकी है, अब बारी है आपकी मिनिमम स्टॉक लेवल की, है ना, मिनिमम स्टॉक लेवल। तो आइए मिनिमम स्टॉक लेवल भी देख लेते हैं। क्या देख लेते हैं, मिनिमम स्टॉक लेवल। फॉर्मूला क्या है मिनिमम स्टॉक लेवल का, जल्दी से याद करो sir, reorder level minus normal consumption into normal reorder period, है ना, नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड। तो जल्दी से आप बताइए मुझे रीऑर्डर लेवल कितना है। ये देखो रीऑर्डर लेवल एक हज़ार पचास माइनस नॉर्मल कंजम्पशन, चेक करो क्वेश्चन में कहाँ दिया गया है, ये रहा नॉर्मल कंजम्पशन कितना, चालीस यूनिट पर डे, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका चालीस गुणे, और नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड कितना दिया है आपको बारह, कितना दिया है बारह, तो यहाँ पे आप क्या करो बारह से गुणा करो। तो जल्दी से बताओ मुझे अब कितना आंसर आएगा, चालीस गुणे बारह यानी आ गया ये आपका चार सौ अस्सी माइनस एक हज़ार पचास करेंगे, यहाँ पे लिखिए, <clears throat> यहाँ पे लिखिए एक हज़ार पचास और आंसर ज़रा जल्दी से बताइए, एक हज़ार पचास माइनस चार सौ अस्सी, तो आ गया आपका पाँच सौ सत्तर यूनिट। क्या आ गया आपका पाँच सौ सत्तर यूनिट। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो ये था आपका मैक्सिमम स्टॉक लेवल, ये था आपका मिनिमम स्टॉक लेवल और ये है आपका रीऑर्डर लेवल। अच्छा एक चीज़ और जान लीजिएगा, जब आपका मैक्सिमम स्टॉक लेवल और मिनिमम स्टॉक लेवल अगर आ जाता है ना, तो इन दोनों को अगर आप जोड़कर दो से डिवाइड कर देंगे, इन दोनों को जोड़कर अगर किससे डिवाइड कर देंगे, दो से डिवाइड कर देंगे, तो आपका क्या निकल के आ जाएगा, एवरेज स्टॉक लेवल निकल के आ जाएगा। ठीक है, क्या निकल के आ जाएगा, एवरेज स्टॉक लेवल। तो एक काम करो, जहाँ पे आपने पेज छोड़ा था, छोड़ा था ना आधा पेज, वहाँ पे आप लिखो जल्दी से एवरेज स्टॉक लेवल। ठीक है, इसका फॉर्मूला पहले हम लिखा देते हैं, एवरेज स्टॉक लेवल। तो अब एवरेज स्टॉक लेवल का हम फॉर्मूला देखिए लिखते हैं, और एवरेज स्टॉक लेवल का फॉर्मूला है आपका maximum stock level plus minimum stock level और डिवाइड कर देंगे किससे, दो से। डिवाइड कर देंगे आपका किससे, दो से। तो maximum stock level plus minimum stock level divided two, आपका क्या आ जाएगा, एवरेज स्टॉक लेवल। आइए फिर यहाँ पे हम उसे यूज़ कर लेते हैं। अब बारी किसकी है आपकी, एवरेज स्टॉक लेवल की, निकालते हैं एवरेज स्टॉक लेवल। तो average stock level formula, average maximum stock level, तो मैक्सिमम स्टॉक लेवल कितना आया है आपका, जल्दी से बताइए, <clears throat> एक हज़ार दो सौ पचास और मिनिमम कितना आया है पाँच सौ सत्तर रुपया। दोनों को जोड़िए, भाग कर दीजिए, आपका आंसर आ गया। एक हज़ार दो सौ पचास प्लस पाँच सौ सत्तर डिवाइड करेंगे दो, आपका एवरेज स्टॉक लेवल आ जाएगा। तो एक हज़ार दो सौ पचास प्लस पाँच सौ सत्तर भागे दो और आंसर आ गया आपका नौ सौ दस यूनिट। लीजिए बताइए, टफ है या इजी है? टफ है या इजी है? इजी है यार, टफ आपके माइंड में है सिर्फ। आपको लगा कि सर बहुत टफ है, नहीं, टफ इसलिए है क्योंकि आपने पढ़ा नहीं है ना सही से। देखो अब पढ़ लिया, इजी आने, अब इजी लगने लगा कि नहीं लगने लगा? लगने लगा ना। चलो एक और सवाल करते हैं, एक और सवाल करते हैं, ठीक है। अभी डेंजर लेवल आखिरी में बताएंगे, अभी पहले आप इन चारों पे समझो, इन चारों फॉर्मूले को यूज़ करो, इन चारों फॉर्मूले से एक और क्वेश्चन करो, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन करते हैं।
एग्जाम्पल नंबर दो, एग्जाम्पल नंबर दो। अब एग्जाम्पल नंबर दो क्या कहता है देखेंगे। हमारा नॉर्मल यूजेस, मेरे साथ लिखिए, नॉर्मल यूजेस ये है आपका 150 यूनिट, 150 यूनिट। हमारा मिनिमम यूजेस है 75 यूनिट, हमारा मैक्सिमम यूजेस है आपका 225 यूनिट। रीऑर्डर क्वांटिटी है, रीऑर्डर क्वांटिटी है हमारा 900 यूनिट। फिर उसके बाद रीऑर्डर पीरियड है हमारा, रीऑर्डर पीरियड है और वो कितना है आपका 4 से 6 हफ्ता यानी वीक। और आपको निकालना क्या है, रीऑर्डर लेवल, रीऑर्डर लेवल निकालना है आपको, मिनिमम स्टॉक लेवल निकालना है आपका, मैक्सिमम स्टॉक लेवल आपको निकालना है, और फिर आपको लास्ट में एवरेज स्टॉक लेवल निकालना है। ठीक है, इतनी इतनी सारी चीज़ें आपको निकालनी है। ठीक भैया, समझ में आ गया? समझ में आ गया? चलिए फिर फटाफट अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले क्या निकालेंगे, रीऑर्डर लेवल। तो रीऑर्डर लेवल का फॉर्मूला क्या है भाई, जल्दी से बताएंगे। Maximum consumption into maximum reorder period, maximum consumption into maximum reorder period, है ना। चलो मैक्सिमम कंजम्पशन जल्दी से बताओ, मैक्सिमम कंजम्पशन बताओ कितना है सर। ये रहा मैक्सिमम कंजम्पशन, ये रहा 225, तो 225 गुणे मैक्सिमम रीऑर्डर पीरियड बताओ, ये रहा 6, तो यहाँ पे 6। तो जल्दी से बताओ रीऑर्डर लेवल कितना आ गया, 225 गुणे 6 यानी आ गया हमारा 1350 यूनिट, 1350 यूनिट। ठीक, अब रीऑर्डर लेवल निकल गया। अब बात करते हैं किसकी, मैक्सिमम स्टॉक लेवल की। तो मैक्सिमम स्टॉक लेवल का फॉर्मूला क्या है, reorder level plus reorder quantity, reorder level plus reorder quantity minus minimum consumption minus sorry into minimum reorder period. ठीक है, रीऑर्डर पीरियड। जल्दी से इसको सॉल्व करिए।
रीऑर्डर लेवल कितना है आपका, अभी अभी निकाला 1350 प्लस रीऑर्डर क्वांटिटी आपको कितना दे रखा है, 900 यूनिट। कितना दे रखा है, 900 यूनिट, तो ये 900 हो गया। माइनस करिए, मैक्सिमम कंजम्पशन कितना है, सॉरी मिनिमम कंजम्पशन कितना है, चेक करिए, ये रहा मिनिमम कंजम्पशन कितना है 75, ये हो गया आपका 75, और into minimum stock, minimum reorder period, minimum reorder period ये रहा कितना, 4। मिनिमम रीऑर्डर पीरियड कितना आ गया आपका 4। जल्दी से गुणा करिए, आंसर बताइए। 75 गुणे 4, यहाँ पे आ गया 300, और यहाँ पे माइनस करेंगे 1350 प्लस 900, ये आ गया आपका 250, 2250। माइनस करेंगे 300, आंसर आ गया 1950 यूनिट। अब आपको लग रहा होगा कि सर क्या आप इसको सॉल्व करके बैठे हो? नहीं भैया, मेरे पास कैलकुलेटर है, मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ, आपके सामने सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। बस ये है कि हाँ, मेरे कैलकुलेटर टाइपिंग की स्पीड थोड़ी सी आपसे ज़्यादा है, उतनी भी ज़्यादा नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ी सी ज़्यादा है, इसीलिए मैं फटफट खट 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 करके कर दे रहा हूँ, ठीक है। आप भी ट्राई करोगे, मेरे से बेहतर आपकी स्पीड हो जाएगी, बस आप थोड़ा सा ट्राई तो करो, थोड़ा सा ट्राई करो, ठीक ना। चलो, तो हमारा मैक्सिमम स्टॉक लेवल भी निकल के आ गया, हमारा रीऑर्डर लेवल भी निकल के आ गया। अब बारी है हमारी किसकी, मिनिमम स्टॉक लेवल की, इसकी मिनिमम स्टॉक लेवल की। तो आइए मिनिमम स्टॉक लेवल को भी देख लेते हैं। अब मिनिमम स्टॉक लेवल का फॉर्मूला क्या है sir? Reorder level minus normal consumption, normal consumption into normal reorder period. Check करो, रीऑर्डर लेवल आपको दिया है कितना, 1350 माइनस, जरा नॉर्मल कंजम्पशन चेक करो क्वेश्चन में कहाँ है सर, ये रहा नॉर्मल कंजम्पशन, मतलब नॉर्मल यूजेस दिया है ना 150, 150 यहाँ पे लिखिए 150, फिर into into normal reorder period, normal reorder period check करिए कितना है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में चेक करिए नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड कहीं पे है। अरे सर गड़बड़ा गया, आपने लिखा ही नहीं है, आपने लिखा ही नहीं नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड। देखो बेटा, मैंने लिखा नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि क्वेश्चन में नहीं है, भाई क्वेश्चन में था ही नहीं इसलिए मैंने लिखा ही नहीं। तो सर क्या करें, जब नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड ना दिया हो तो क्या करें, या नॉर्मल कंजम्पशन ना दिया हो तो क्या करें। आइए आधे पेज जहाँ पे आपने पेज छोड़ा था ना, लौट आइए उसी पेज पे। अब इसके लिए आपको एक फॉर्मूला मैं और लिखा देता हूँ। जब आपको नॉर्मल कंजम्पशन ना दिया रहे, जब आपको नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड ना दिया हो, ठीक है, तो अगर आपको नॉर्मल कंजम्पशन ना दिया हो, आप यहाँ पे स्टार दे के लिख लीजिएगा नॉर्मल कंजम्पशन।
ठीक है। तो नॉर्मल कंजम्पशन अगर आपको ना दिया हो तो इसका फॉर्मूला होता है, लिखिए ज़रा, maximum consumption into maximum, sorry maximum consumption, एक minute, maximum consumption plus minimum consumption, ठीक है, maximum consumption plus minimum consumption divided by two, ठीक है। और इसका एक और नाम है, इसका दूसरा नाम है एवरेज कंजम्पशन, इसे हम कहते हैं, इसे हम कहते हैं क्या, एवरेज कंजम्पशन। पॉइंट क्लियर हो गया। तो अगर नॉर्मल कंजम्पशन नहीं दिया है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप ये फॉर्मूला लगाएंगे maximum consumption plus minimum consumption divided two, आपका नॉर्मल कंजम्पशन आ जाएगा। और उसी तरीके से अगर आपका नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड नहीं दिया है, नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड अगर नहीं दिया है, तो अगर नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड नहीं दिया है तो आपका जो फॉर्मूला होगा, और वो फॉर्मूला क्या है आपका, लिखिए मेरे साथ, maximum maximum reorder reorder period reorder period plus minimum reorder period, ठीक है, maximum reorder period plus minimum reorder period divided by क्या आपका टू, आपका आंसर क्या आ जाएगा, नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड आ जाएगा। आपका क्या आ जाएगा, नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड आ जाएगा। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि सर हमको नॉर्मल कंजम्पशन नहीं दिया या नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड नहीं दिया। तो यहाँ पर अगर आप चेक करेंगे तो रीऑर्डर पीरियड आपको दिया है भाई, मैक्सिमम कितना है छः, मिनिमम कितना है चार, डिवाइड कर दो दो, कितना आ जाएगा दस डिवाइडेड दो, यानी कितना आ गया पाँच। तो आपका नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड कितना आ गया आपका पाँच। समझ में आ गया कि नहीं आ गया, समझ में आ गया कि नहीं आ गया, एक बार चेक कर लो ना यार। दस प्लस दो भागे दो, ठीक है, चार, सॉरी छः प्लस चार है ना, तो दस भागे दो कितना आ गया पाँच, और इस पाँच को आपने यहाँ पे पुट कर दिया। तो जल्दी से मिनिमम स्टॉक लेवल बताइए मुझे, एक सौ पचास गुणे पाँच यानी यहाँ पे आ जाएगा सात सौ पचास माइनस और एक हज़ार तीन सौ पचास। तो जल्दी से बताएंगे एक हज़ार तीन सौ पचास माइनस सात सौ पचास, आंसर आ गया क्या आपका छः सौ यूनिट। क्या आ गया भाई छः सौ यूनिट। समझ में आ गया कि नहीं आ गया, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। तो देखो जो आपने आधा पेज छोड़ा था लगभग लगभग वो भर गया होगा, है ना। अभी एक चीज़ बाकी है, डेंजर स्टॉक लेवल, ठीक है, तीन चार लाइन बाकी है कि नहीं बाकी है उसके लिए।
बाकी है, ठीक है, रखे रहो उसको, रखे रहो। अब क्या करना है सर, सुनो, अब होमवर्क है आपके लिए। सर क्या होमवर्क? आपके पास किताब है कि नहीं है? Cost Accounting की किताब है ना, तो आप maximum stock level, minimum stock level, average stock level, ठीक है, इनको आपको कैलकुलेट करना है। अच्छा, इस क्वेश्चन में अभी एक चीज़ बच गई, क्या? एवरेज स्टॉक लेवल निकल जाएगा कि नहीं निकल जाएगा? निकल जाएगा कि नहीं निकल जाएगा? निकल जाएगा ना? कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपका एवरेज स्टॉक लेवल कितना आ रहा है। साथ ही साथ आपके पास जो Cost Accounting की बुक है उससे रिलेटेड क्वेश्चन आप सॉल्व करिए, और अगर आपको लगता है कि सर ये क्वेश्चन हम हमसे सॉल्व नहीं होगा तो उसको आप क्या कर दीजिए, हमें मैसेज कर दीजिए, व्हाट्सएप पे हमें क्या कर दीजिए, मैसेज कर दीजिए। बाकी ये आ, आपका थ्योरेटिकल पोर्शन है, इसको आप चाहें तो बाद में आप देखो स्क्रीनशॉट आप इसका ले लीजिए, इसको जैसे है वैसे आपको लिख लेना है, जैसे है वैसे क्या कर देना है, आपको लिख लेना है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप इसका जल्दी से, हाँ स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिया, चलो फिर इसका भी ले लो, डेंजर वाले को ले लो, डेंजर वाला हम आपको अगली क्लास में समझाएंगे, ठीक है। अभी फ़िलहाल आप इतना क्वेश्चन सॉल्व करिए, और इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, इस चारों लेवल से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उस प्रॉब्लम को फिर आप हमसे क्या करिए, पूछिए। नंबर आपका स्क्रीन पे चल रहा है, उस नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। बाकी आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए, ऐसे ही प्यार सपोर्ट करते रहिए। चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे जो सब्सक्रिप्शन वाला जो बटन है उसको आप क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए। और साथ ही साथ जो हमारा ऐप है, Accountingguru ऐप है, अगर आप लाइव क्लास लेना चाहते हैं तो वो लाइव क्लास आपको Accountingguru ऐप पे मिल जाएगी। ये सारी जितनी क्लासेस होती है ना, ये सारी सुबह लाइव चलती हैं। आप इसको रात में देख रहे हो, ठीक है, आप इसको कब देख रहे हो? रात में देख रहे हो। अगर आप इसको दिन में देखना चाहते हो, यानी ऑन टाइम देखना चाहते हो, ठीक है, रियल टाइम में देखना चाहते हो, तो उसके लिए आपको Accountingguru ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा, फिर आप वहाँ से लाइव अपना देख सकते हो। चलो फिर आप सभी ख्याल रखो, कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे इस नंबर पे कॉल कर लेना, ठीक है, जो नंबर आपका स्क्रीन पे चल रहा है। बाकी जय भोलेनाथ।